तिलहर पुलिस ने हत्या के केस के संसिनी खेच खुलासे ने पती पत्नी के रिष्टे को सरमसार कर दिया यहां एक कलियोगी पत्नी पर प्रेमी के साथ मिलकर अपने पत्नी के हत्या करनेगा आरोप लगा है पतनी के कहने पर प्रेमी ने गुड़गाओं से आकर उसके पती की कार से कुचल कर हत्या कर दी हाला कि हत्यारूपी पतनी और प्रेमी पुलिस के हत्ये चड़ गये हैं लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि आखिर हमारा समाज पतन के किस रास्ते पर जा रहा है हत्या के खुलासे से जुड़ी इसी बड़ी खबर के साथ शुराद करेंगे साजांपुर के सबसे खास बुलेटन की नमस्कार मैं हूँ बलजी सिंग और आम मेरे साथ देख रहे हैं मिशन 24-7 तिलहर पुलिस ने 3 अपरेल को हुई हत्या का संस्नी केजख खुलासा किया है पुलिस ने आरोपी पतनी और हत्यारे प्रेमी को गिर्पतार किया है आपको बता दे कि 3 अपरेल की रात को तिलहर शेत्र के राजनपुर रोड पर एक सेंट्रो कार के पईये में फसी एक व्यक्त हिलाश मिली थी जिसकी सिनाक्त इलाके की गाउं रजागफुर के रहने वले धनपाल के रूप में हुई थी पुलिस ने हत्याकंड का संसनी केज खुलासा करते हुए आरूपी पतनी मदू और उसके प्रेमी मुकेश को गिर्पटार कर लिया है बताया जा रहा है कि मदू और मुकेश के बीच में लंबे समय से प्रेम प्रसंग चल रहा था जिसकी जानकारी मरतक धनपाल को हो गई थी जिसके बाद मदू और उसके प्रेमी मुकेस ने धनपाल की हत्या की शाजिस रची और दोनों ने गाड़ी से कुछल कर धनपाल की हत्या कर दी फिलहाल पुलिस ने दोनों को गिर्बतार कर जेल भेज दिया है सायांपूर में करोना ने आज जवरदस्त दस्तक दी है आज पिछले 24 घंटे में 46 नए केस ने हड़का मचा दिया है 11 लोगों को अस्पताल से छुट्टी दी गई है अब तक 119 लोगों की मौत हो चुकी है वहीं कुल सक्रिय मरीजों की संख्या 172 दर्ज की गई है जिलापरसासन ने जिले के लोगों से सतरगता बरतनी की आपील की है सायांपूर पुलिस की सराब माफ्याओं के खिलाफ का रवाई लगातार जारी है पिछले 24 घंटे में पुलिस ने 107 अवियुक्तों को गरिफतार किया है जिनके पास से 1232 लीटर अवैद सराब और 29 भटियां बरामद हुई वहीं मौके से बरामद हुई करीब 19,000 लीटर लहन को पुलिस ने नश्ट करा दिया है पुलिस की ये कर्रवाई जनपत के सभी थाना शेत्रों से एक साथ की गई है फिलहाल पुलिस ने सभी अवियुक्तों के खिलाफ और कर्रवाई करते हुए उन्हें जिल भेच दिया है धाना खुटार के कजरा इलाके के रहने वाले किसान हरदीब सिंग ने जिला प्रसासं पर फसल ना काटने देने का आरोप लगाया है किसान का आरोप है कि कजरा में प्रेम सैयुक्त सोशाइटी की लगबग 500 एकर जमीन है जिसमें से उसके नाम 80 एकड जमीन कागजियों में दर्ज है किसान हरदीप सिंग का आरोप है कि 38 एकड जमीन पर उसने सरसों की फसल बोई थी लेकिन कुछ लोगों की सिकायत पर चला प्रसासन ने फसल काटने पर रोक लगा दी है जैसे उसकी फसल बरबाद हो रही है वहीं SGM का कहना है कि जमीन को लेकर टीम जाच कर रही है उसके बाद ही निर्ने लिया जाएगा फिलहाल पीडित किसान अपनी फसल काटने के लिए दरदर की ठोकने खा रहा है कि जमीन के स्टीमी में जमीन पीन है 250 सेकड़ लेकर यहां पर जंगल था विलकुल ही जंगल ःगर उसको हमने बनाया जमीन बनगी जब जमीरी पन दूसरी पारटी घर पारटी इसमें हमने दू फसले ले चुके ले पहले धान फिर लाही अभी लाही खड़ी भी है अदी अब गन्ना वो है था दूसरी पार्टी ने बिना मतलब के जाके बत्ती एप्लिक्शन दे दी एसजम साब को उन्होंने बिना इंक्वारी किये स्टे लगा दिया भी आप गन्ना नी रोक दिया हमारा बीवी पड़ा हु हमारी वो भी सब नुक्सान हो रहा है तो उन्होंने कोई तीन दिन की जाज भढ़ाई आज पंदरा दिन हो गये हैं कोई रपोर्ट नहीं थाना तिलहर के बरहा महबतपूर के रहने वाले बालिष्टा ने अपनी बेटी की देहेज के लिए हत्या करने का आरोप लगाया है आरोपियों की खिलाब कारवाई ना होने पर पिता ने आज कलेक्टेट में धन्ना परदर्शन किया पिता का कहना है कि उनकी बेटी की साधी तीन साल पहले थाना बंड़ा के कुवाँ टांडा में सेट पाल के साथ हुई थी परिवार के लोग देहज की मांग कर रहे थी और देहज ना देने पर उन्होंने उनकी बेटी के हत्या कर दी आरोपय की पुलिस ने अभी तक इस मामले में आरोपियों की खराप मुकद्मा दर्ज नहीं किया है फिलहाल पुलिस मामले में जाच की बात कर रही है काट के बुड़ी आगाओं में संदेग्द परसितियों में आग लग गई आग लगने से क्रीब आदा दर्चन किसानों की कई बिगागियों की फसल जल कर राख हो गई जिसके बाद ग्रामीनों ने बामुश्किल आग पर काबू पाया फिलहाल आग लगने के कावनों का भी पता नहीं चल सका है चौक कोतवाली शेतर की रहने वाली महिला ने बेटी के साथ गैंग रेप के आरोपियों की ततकाल गिर्फतारी की मांग की है महिला का आरोप है की मुकदमा वापस लेने के आरोपी पीडित परिवार को धमका रहे है महिला ने पुलिस पर भी एक महिने बाद भी आरोपियों की गिर्फतारी ना करने का आरोप लगाया है महिला ने धम की दी है कि अगर 24 गंटे के अंदर आरोपियों के गिर्फ़तारी नहीं की गई तो वह ही योगी आदि दिनात से मिल कर मदद की गोहार लगाएगी तिलहर के पंडित दीन दियाल उपाध्याय राज के माविद्याले में आज नशा मुक्त भारत अभियान का सुभारम किया गया कारिकरम के दौरान कालिज की प्रचार्या डक्टर सैला नुसरत की दवई ने महाविद्याले के सभी अध्यापकों और छातर छातरां को नशामुक्त एवं मादक पदार्थों से दूर रहने की सबत दिलाई दौरान नशामुक्त भारत अभियान के तहट तमाम कारिकरम हुए जिसमें भाषन, रंगोली, पोश्टर और स्लोगन बनाए गए वहीं इस दौरन हस्ताचर अभियान भी चलाया गया पंचाइटी चनाव को कुसलपूरवक संपन कराने के लिए आज गांधी भावन में पीठासीन अधिकारियों के साथ खास गोश्टी की गई गोश्टी में जिला अधिकारी इंदर्विकरम सिंग और पुलिस अधिचक एस आनजनी पीठासीन अधिकारियों को पंचाइट चनाव में उनके करतब्यों और दाविक्तियों के संबंद में आवस्चिक्दी संगिर देश दिये कारकरम में पुलिस पर सासन सही तमाम अधिकारी मौजूद रहे बंड़ा पुलिस को बड़ी कामयावी हाथ लगी है पुलिस ने चार अभियुक्तों को गिर्पतार किया है जिनके पास से चरस बरामद हुई है पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर चापे मारी करते हुए लालपूर आजादबूर चौराहे से चार अभियुक्तों को गिर्पतार किया है जिनके पास से एक किलो दोसो ग्राम चरस बरामद हुई है गिर्पतार किये अभियुक्त रादेशियाम, रामकिशन, पप्पू और मनमोहन है सभी अभियुक्त बंडा थाना शेतर के अलग-अलग गाओं के रहने वाले हैं फिलहाल पुलिस ने सभी अभियुक्तों के खिलाब भी देख कारवाई करते हुए उन्हें जेल भेज दिया है भाजपा के 41 में स्थापना दिवस के अपसर पर आज प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने वर्चुल सभा कर भाजपा कारेकरताओं को संबोधित किया आज महानगर के चौक मंडल के अजीजगंज सक्ती केंदर पर वर्चुल सभा के माध्यम से भाजपा कारेकरताओं ने प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी को सुना प्रधानमंत्री ने कहा कि भाजपा के 41 वर्च इस बात के साक्षी हैं कि सेवा कैसे की जा सकती है और कारेकरताओं के दम पर पार्टी कैसे नाचार मेहिस चंदरबासकर ने कहा कि नसीले पदार्थों के सेवन से सरीर बिमारियों से ग्रसित हो जाता है। उन्होंने लोगों से नशा ना करने का आवाहन किया। इतिहास प्रवक्ता राम सिंग ने कहा कि नसीले पदार्तों से दूर रहने के लिए समाज को गौतम बुद महावीर जैसे महापुर्शों के बताए रास्ते पर चलना चाहिए पिछले दिनों 36 गड़ के बीजापुर में नकसलियों के हमले में सहीद हुए 22 जवानों को एक खास ढंक से सरधांजली दी गई सहर के बिजलीपुरा के रहने वाले समाज से भी कुमार सागर ने अपने स्रीर पर पांच दीप चलाकर सहीदों को सरधांजली अर्पित की इस दोरान उन्होंने का कि सहीद हुए जवानों पर कायरों की दरे पीछे से हमला किया गया उन्होंने बरोसा चता है कि देश के दुस्मनों को मुह तोर जवाब दिया जाएगा थाना पर और शेतर के गाउं पकड़िया में एक महिला ने फांसी लगा कर रात मत्या कर ली पताया जारा कि 40 वर्सी महिला संद्या ने आर्थिक तंगी को लेकर देर रात फांसी लगा ली परिवार वालों का कहना कि खराब पड़ी बिलेरो गाड़ी ठीक कराने में काफी पैसे खर्चों गए थे जिसके कारण परिवार में आर्थिक तंगी आ गई महिला की मौत के बाद पती ध्यान पाल और परिवार वालों का रो रोकर बुरा हाल है फिलहाल पुलिस ने शब को कपचे में लेकर पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया है और आगे की कारवाई शुरू कर दी है तिलहर पुलिस ने अवैद सराव के साथ 11 अवयुक्तों को गरिपतार किया है जिनके पास से अवैद सराव और सराव बनाने के उपकर अन बरामद हुए है पुलिस ने तिलर्थाना शेतर के आलग अलग गाउं में चापे मारी करते हुए 11 अभियुक्तों को गिर्पतार किया है जिनके पास सो लिटर आवैस शराफ बरामद हुई है साथ ही मौके से बरामदी आठ सो लिटर लेहन को पुलिस निनस्ट कराया है फिलाल पुलिस ने सबी अभियुक्तों के खिलाब आपकारिया दिनियम के तहत का रवाई की है सिंधावली जिलापंचाई सदर से 33 सीट से प्रत्यासी सुरेंदरपाल ने अपने समर्थकों के साथ लोगों से वोट करने की अपील की आज सुरेंदरपाल ने इलाके के गाउं दिलावरपूर, इटारोडा, गोराराइपूर, इंदरखू और मरोरी में जनसंपर कर लोगों से वोट करने की अपील की इस दोरान सुरेंदरपाल के साथ उनके समर्थक भी मौजूद रहे पुआया में आज राष्टिय संयुक्त अधिवक्ता मंच के जिला अध्यच अरुन सक्सेना ने इस्थानिय कारयाले पर संगठन सक्कृता अभिहां चलाया इस दोरान आगरा से यहां पहुँचे मुखे आती थी हैमेंदर पाठर एडवोकेट और संगठन के आगरा मंडल अध्यच जगदीस नारायन शर्मा का सुवागत किया गया इस दोरान जिला अध्यच अरुन सक्सेना ने कहा कि ना कोई धर्म ना कोई चाती सबसे पहले हम अध्यवक्ता हैं और हम अध्यवक्ता हितों के लिए हमेशा तत पर रहेंगे तिलहर पुलिस ने पंचायत चुनाओ को लेकर नगर में सांती विवस्ता बनाए रखने के लिए फ्लैग मर्च निकाला इस दोरां सराब के ठेके और संदेग द्यवक्तियों की चेकिंग भी की गई और लोगों से नगर में शांती विवस्ता बनाए रखने की अपील की गई